World cup 2023 के Final में हार का सामना करने के बाद अब टीम इंडिया के सामने है सबसे बड़ा टेस्ट, और वो टेस्ट है साउथ अफ्रीका के खिलाफ दो टेस्ट मैचों की सीरीज। सबसे पहला टेस्ट होगा 26 दिसंबर को सेंचुरियन में और दूसरा टेस्ट मुकाबला न्यूलैंड्स केप टाउन में होगा। पर लेकिन सबसे ज्यादा नजरें सेंचुरियन वाले टेस्ट पर ही हैं, जिसमें टीम इंडिया पहले तीन टेस्ट मुकाबले खेल चुके हैं सेंचुरियन के मैदान पर, जिसमें से दो साउथ अफ्रीका ने जीते हैं और एक टीम इंडिया के पक्ष में गया, यानी टीम इंडिया ने एक टेस्ट मुकाबला जीता। और आपको याद होगा 2021-22 वाली टेस्ट सीरीज जो हुई थी, उसका जो पहला टेस्ट मुकाबला था सेंचुरियन में हुआ था, केएल राहुल ने सेंचुरी बनाई थी। बस वही एकमात्र टेस्ट मैच है तीनों टेस्ट मैच में से जो टीम इंडिया ने सेंचुरियन में जीता। उसके अलावा अगर आप ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो टीम इंडिया के लिए खास नहीं रहा है साउथ अफ्रीका की सरजमी पर, और यही सबसे बड़ी अग्नि परीक्षा होगी Rohit Sharma के लिए, क्योंकि World Cup 2023 की हार से अभी तक कोई भी नहीं उभरा है पूरे तरीके से। और Rohit Sharma के जो इंटरव्यूज हैं World Cup की हार के बाद, वो भी साफ पता लग रहा है उस चीज़ से कि Rohit Sharma भी उस चीज़ से पूरे तरीके से उभरे नहीं है। पर लेकिन बहुत बूस्ट देगा Rohit Sharma को भी अगर वो साउथ अफ्रीका में जाकर साउथ अफ्रीका की सरजमी पर टेस्ट सीरीज जीत जाते हैं और शुरुआत विनिंग मोमेंटम से होती है सेंचुरियन में पहला टेस्ट मुकाबला जीत कर। तो टीम इंडिया के लिए भी एक नया टेस्ट है World Cup के बाद, और दूसरी तरफ देखें तो Rohit Sharma के लिए भी एक नई अग्नि परीक्षा पर। लेकिन अगर आप मुकाबलों की बात करें, अगर आप सीरीज की बात करें, तो टीम इंडिया ने साउथ अफ्रीका की सरजमी पर जाकर कुल आठ सीरीज खेली हैं, जिसमें से सात सीरीज में हार का सामना करना पड़ा। सिर्फ एक सीरीज ड्रॉ हुई थी महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में 2010 में। पर लेकिन उसके बाद अगर आप कुल हेड टू हेड की बात करें, जो टीम इंडिया जब जब साउथ अफ्रीका गई है कितने टेस्ट मुकाबले खेले और टीम इंडिया का पलड़ा उसमें भी थोड़ा सा थोड़ा सा कम देखने को मिला और साउथ अफ्रीका का पलड़ा थोड़ा ज़्यादा देखने को मिला। पर लेकिन हम आंकड़े की बात करें तो वो कुछ ऐसा है। तो साउथ अफ्रीका की सरजमी पर जाकर टीम इंडिया ने कुल तेईस टेस्ट मुकाबले खेले हैं, जिसमें से चार में सिर्फ जीत हासिल हुई है और हार का सामना करना पड़ा है बारह बार, यानी बारह मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा, ड्रॉ हुए हैं सात मुकाबले। तो ये भी कहीं ना कहीं भारत के पक्ष में एक चीज़ नहीं जाती जहां पर साउथ अफ्रीका का पलड़ा भारी रहा। पर लेकिन अगर आप कुल टेस्ट मुकाबलों की बात करें दोस्तों, जो या साउथ अफ्रीका जब जब भारत गई है या भारत साउथ अफ्रीका आई है, कुल हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें टेस्ट टेस्ट मैचेस में इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच, तो बयालीस मुकाबले हुए हैं कुल, और जीते भारत ने पंद्रह हैं, उसमें से हारे सत्रह हैं और ड्रॉ दस हुए हैं। तो और कहीं ना कहीं इसी वजह से मैं कहना चाह रहा हूं कि टीम इंडिया के लिए कितनी खास हो सकती है test series world test championship के लिहाज से भी, और साथ ही साथ Rohit Sharma के लिए भी, और बहुत बड़ी चीज़ हो सकती है अगर टीम इंडिया ये साउथ अफ्रीका में जाकर टेस्ट सीरीज जीत जाए तो। पर अपनी राय दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, क्या क्या लूप होल्स हैं अभी भी इस पूरे स्क्वाड में टीम इंडिया के, जो कि टेस्ट दौरा करा है जिस स्क्वाड ने साउथ अफ्रीका में। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।